नमस्कार दोस्तों, Bhagavad Gita के तीसरे Session में आप सभी का स्वागत है। Project Self इनकॉर्पोरेशन भारत और यूएसए की तरफ से हम आप सभी का स्वागत करते हैं। इंदौर मैनेजमेंट एसोसिएशन के साथियों का भी हम स्वागत करते हैं। हमने पिछले अध्याय में, पहले अध्याय में देखा कि अर्जुन के हाथ कांपते हैं, उसके सर से पसीना टपकता है, मुंह सूखा जाता है और हाथ से गांडीव छूट के गिर पड़ता है। अर्जुन रथ पे बैठ जाता है और कहता है, केशव मैं युद्ध न कर सकूंगा। किंतु कृष्ण के चेहरे पे दुविधा के कोई भाव नहीं। कृष्ण कतई परेशान नहीं अर्जुन की इस दुविधा को देखकर। और कृष्ण अर्जुन को मानो यह स्पष्ट बता देते हो कि कृष्ण अर्जुन के लिए अर्जुन के जीवन के निर्णय नहीं लेंगे। यह अर्जुन की बैटल है और इस बैटल के सारे निर्णय भी अर्जुन के होंगे और उस निर्णय के कॉन्सिक्वेंसेस भी अर्जुन के ही होंगे। कृष्ण अर्जुन को यह स्पष्ट समझा देते हैं कि मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे लिए हूं, but I will not take your battle on me, it is your battle, you will fight. इसीलिए भले Geeta के 700 श्लोक सुनाने पड़ जाएं, पर अर्जुन के लिए कृष्ण हथियार नहीं उठाएंगे। मानवता को एक संदेश कि अगर आप कहीं भी हैं अपने जीवन में और यदि निर्णय नहीं ले पा रहे हैं, अपने जीवन का निर्णय आपको स्वयं लेना होगा और उसके कॉन्सिक्वेंसेस के लिए भी तैयार होना होगा। परमात्मा हमारे साथ हमारे अंदर है, हमें इंस्पायर करने के लिए, सही दिशा दिखाने के लिए, पर अंततः निर्णय हमारा ही होगा, क्योंकि हमें परमात्मा ने फ्रीडम दी है, freedom of choice, free will हमें परमात्मा ने दी है। इसी को इंटेलिजेंस कहते हैं और इसी कारण हमारे पास चॉइस है। एक वेस्टर्न ऑथर ने बड़ा खूबसूरत पुस्तक इस पे लिखी है, पैराडॉक्स ऑफ चॉइस। ये पुस्तक इस बात को प्रपोज करती है कि जितनी चॉइसेस होती हैं उतनी ज्यादा दुविधा बढ़ती है। पहले तो यह माना जाता था कि फ्रीडम का दूसरा नाम ही चॉइस है, फ्रीडम का मतलब चॉइस, पर यह पुस्तक ये प्रपोज करती है जितनी चॉइस उतना कंफ्यूजन और उतना तनाव, क्योंकि इंसान समझ नहीं पाता। आज के युग में एक जीन से लेके शादी करने तक के लिए व्यक्ति के पास सैकड़ों चॉइसेस हैं और इसीलिए मन पेंडुलम की तरह इधर उधर जाता है, ये करूं या वो करूं, और हैमलेट की तरह टू बी और not to be में इंसान की जान ही चली जाती है और मन लगातार द्वैत में सोचता रहता है।
पूरी वोकेबलरी मन के सी द्वैत की ही तो उपज है। अच्छा बुरा, दिन रात, हर चीज का अपोजिट मन सोचता है। तो पूरी वोकेबलरी में जितने आपको अपोजिट पेयर्स दिखते हैं, ये पेयर उसी बाइपोलर मन के ही तो उद्गार है। इसी कारण जब krishna से arjun पूछता है मैं क्या करूं, तो krishna कहते हैं अपने धर्म का पालन करो, स्वधर्म का पालन करो। और फिर स्वधर्म क्या है? तो इसीलिए आज हम समझने जा रहे हैं धर्म क्या है। जब भी हम जीवन में कंफ्यूज हो कि हमें क्या करना है, तो हमें यह क्लियरिटी होना जरूरी है कि धर्म क्या है। तो चलिए आज बात शुरू करें, धर्म क्या है। तो धर्म ध्र धातु से बना है, संस्कृत की ध्र धातु का अर्थ है धारयति इति धर्मः, जो इस पूरी सृष्टि को धारण करता है, जो भी धारण करता है वही धर्म है। One which sustains whole cosmos, one which maintains, one which uphold whole cosmos is dharma, जो इस पूरी कॉस्मोस को अपहोल्ड करता है। So dharma is the natural order of the universe. इस पूरी कायनात का नेचुरल ऑर्डर। ये ग्रह कौन इन्हें घुमाता है, ये क्यों घूमते हैं? ये इनका धर्म है जो ये निभा रहे हैं। सदियों से पृथ्वी ऐसे ही घूम रही है, तारे सितारे ग्रह नक्षत्र ऐसे ही घूम रहे हैं अपनी अपनी एक्सिस पे। लॉ ऑफ ग्रेविटी सदियों से, टाइम इमेमोरियल से एप्लीकेबल है। हम अभी इन्वेंट किए पर यह हमेशा से थी। सेंट्रीपिटल सेंट्रीफ्यूगल फोर्सेस, एटम के न्यूक्लियस के चारों तरफ घूमता हुआ इलेक्ट्रॉन, ये सब अपने अपने धर्म को निभा रहे हैं और इसीलिए पूरी कायनात सस्टेन्ड है। सो धर्म which maintains, sustains, it's the natural order of the universe. पर धर्म और रिलीजन में अंतर है। रिलीजन शब्द लेटिन वर्ड रिलिजरे से बना। रिलिजरे, री मतलब अगेन, लिजरे मींस कनेक्ट, फिर से जोड़ देना। व्यक्ति को हायर से, आत्मा को परमात्मा से, मनुष्य को देव से फिर से जोड़ देना। तो उस जोड़ने का जो रास्ता है, उस पाथ को हम रिलीजन कहते हैं। तो रास्ते तो बहुत हो सकते हैं, इसलिए रिलीजन बहुत हो सकते हैं। इसीलिए religion is a belief system, ये बिलीफ सिस्टम है। पर धर्म बहुत नहीं हो सकते, बहुत सारी ग्रेविटीज नहीं हो सकती।
हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई चार अलग अलग रिलीजन हो सकते हैं, पर चारों की ग्रेविटी अलग नहीं हो सकती। तो धर्म सब पे एक जैसा लागू होता है। धर्म ऑब्जेक्टिव है, जबकि रिलीजन सब्जेक्टिव है, व्यक्ति विशेष के अनुसार लागू होता है। धर्म नेचुरल ऑर्डर है, religion is a belief system. धर्म applies on all the objects, even objects पे भी लागू होता है, ग्रह, नक्षत्र, तारे, सितारे, सब पर, पत्थर पर, पानी पर, आग पर। पर रिलीजन केवल ह्यूमन के लिए लागू होता है। धर्म एटर्नल कंसेप्ट है, रिलीजन ये चेंज ओवर टाइम होता रहता है। ह्यूमन ने इसको डेवलप किया है अपने रास्ते को खोजने के लिए उस परमात्मा की तरफ, पर ग्रेविटी ह्यूमन ने डेवलप नहीं की। तो धर्म एटर्नल है, देश काल से स्वतंत्र है धर्म, जबकि रिलीजन देश काल के अनुसार है। सऊदी का रिलीजन भारत के रिलीजन से अलग होगा, वहाँ की परिस्थितियाँ अलग हैं, कपड़े पहनने का तरीका, नमाज अदा करने का तरीका और बहुत सारी चीजें अलग होंगी। यहाँ पूजा का तरीका अलग हो जाएगा। सो हर चीज में अगर आप फिजिकल ऑर्डर में धर्म माने तो वही तो फिजिक्स है, आप साइकोलॉजिकल ऑर्डर में धर्म माने तो वही तो फिजियोलॉजी है। आप अगर हम फिजियोलॉजिकल ऑर्डर में धर्म देखें तो वही तो फिजियोलॉजी है। सोशल, सोशल ऑर्डर, ऑर्डर का धर्म ही तो मॉरलिटी है, और सटल वर्ल्ड का जो धर्म है उसी को लॉ ऑफ कर्मा कहते हैं। तो धर्म is the universal order. तो ईश्वर क्या है और धर्म क्या है? धर्म यूनिवर्सल ऑर्डर है और ईश्वर is the intelligence behind that universal order. उस यूनिवर्सल ऑर्डर को जो इंटेलिजेंस गवर्न करती है उसी को ईश्वर कहते हैं। तो ईश्वर धर्म को गवर्न करता है। अब धर्म और ईश्वर में क्या अंतर है? भगवान और ये धर्म में क्या अंतर है? क्या धर्म ही भगवान है? हमने कहा धर्म is the universal order या the natural order of the universe. Universe का जो नेचुरल ऑर्डर है वो धर्म है, जो स्वतः है इस यूनिवर्स को धारित किए हुए है। ईश्वर the intelligence behind that order, उस ऑर्डर के पीछे जो इंटेलिजेंस है, कॉस्मिक इंटेलिजेंस है, वो ईश्वर है। Ishvara is the intelligence behind this natural order of the universe. इस धर्म के पीछे जो इंटेलिजेंस है वही ईश्वर है। और जब जब धर्म बिगड़ने लगता है, कहीं कोई कमी आने लगती है, तो वो यूनिवर्सल इंटेलिजेंस अवतार लेता है टू सस्टेन धर्म। और वो अवतार कभी पुरुष के रूप में होता है, राम, कृष्ण, बुद्ध, मोहम्मद, जीसस, या फिर वो प्रकृति के रूप में होता है, कोई धूमकेतु, कोई महामारी। सो धर्म is the natural order of the universe. यहां तक हम समझे। And Ishwar is the intelligence behind that order. अब हम अपने जीवन में धर्म कैसे लागू होता है हम उस पर चर्चा करेंगे। तो तीन तरह के धर्म होते हैं। अगर हम इंसानों के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो तीन तरह के धर्म होते हैं। पहला सामान्य धर्म, दूसरा विशेष धर्म, तीसरा गुण धर्म। तीन तरह के धर्म, सामान्य, विशेष और गुण धर्म। एक एक करके समझें। सामान्य धर्म क्या है? यह संस्कृत की रूट से समम से बना। समम means whatever is universal applicable, जो हर जगह लागू हो उसी को हम कहेंगे सामान्य धर्म। सामान्य धर्म इसका मतलब क्या? जो भी धर्म is applicable to all human at all places at all times, हर व्यक्ति के लिए हर समय हर जगह जो धर्म लागू होगा उसी को कहेंगे सामान्य धर्म। ये सब पे हर समय हर जगह लागू होगा। कौन है, क्या है सामान्य धर्म? सोचिए, बिल्कुल आपने सही सोचा अगर आपने सोचा। ये बेसिक वैल्यूज हैं, एथिक्स हैं, मॉरलिटी है जो हम मॉरल साइंस की किताबों में पढ़ते हैं, कोड ऑफ कंडक्ट है, जैसे सच बोलना चाहिए, पीस, लव, नॉन वायलेंस, अहिंसा, इक्वालिटी, सब में समानता, फ्रेटर्निटी, भाईचारा, न्याय, जस्टिस, ह्यूमन डिग्निटी, व्यक्ति की गरिमा, स्वतंत्रता। ये ऐसे बेसिक धर्म हैं जिस पे आप कभी डिबेट नहीं कर सकते। हर समय हर काल में व्यक्ति को सम्मान मिलना चाहिए, हर समय हर काल में अहिंसा होनी चाहिए, हर समय हर काल में भाईचारा होना चाहिए, जस्टिस होनी चाहिए। So these are basic human values. इसी को हम कहेंगे सामान्य धर्म। यूनाइटेड नेशन का जो चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स है उसको आप इसमें जोड़ सकते हैं। सामान्य धर्म को आप कहें तो ये प्रियम्बल है ह्यूमैनिटी की, मानवता का प्रियम्बल है। बाय डिफॉल्ट ये तो सब में होना ही चाहिए।
अब मान लीजिए आपको पता लगाना है कि सामान्य धर्म क्या है, तो कैसे पता लगाएंगे? तो चार प्रश्न सुन लीजिए हमसे। ये प्रश्न जहां भी पूछेंगे आपको उत्तर मिल जाएगा इस स्थिति में सामान्य धर्म क्या है, या जो मैंने किया क्या वो सामान्य धर्म है। पहला, लार्जर इंटरेस्ट, वो सबके हित में होना चाहिए, लार्जर मेजॉरिटी के हित में होना चाहिए। मान लीजिए किसी ने चोरी करी, ठीक, अब चोरी क्या सबके हित में है? नहीं है, इसीलिए चोरी धर्म नहीं है। आपने ट्रैफिक रूल तोड़ दिए, रेड लाइट पे चले गए, तो क्या है सबके हित में है? नहीं है, तो यह धर्म नहीं है। तो पहला प्रश्न खुद से पूछिए, क्या यह मेजॉरिटी के हित में है? दूसरा, लॉन्ग टर्म रिजल्ट्स अच्छे आए जिसके लंबी समय में उसके परिणाम अच्छे हो। चलिए चोरी करें तो क्या लंबे समय में परिणाम अच्छे होंगे? जो जो चोरी करता है उसके नहीं होगा ऐसा। ट्रैफिक रूल तोड़े तो क्या लंबे समय में परिणाम अच्छे होंगे? ऐसा नहीं होगा। तो इस क्राइटेरिया से भी चोरी और ट्रैफिक रूल्स तोड़ना धर्म नहीं है। आगे चले, तीसरा क्वेश्चन खुद से पूछिए, इज इट स्केलेबल? स्केलेबल है ये? स्केलेबल मतलब अगर पूरे 130 करोड़ लोग धरती के यही करने लगे तो क्या हो सकता है? सभी लोग चोरी करने लगे तो नहीं चल सकती कायनात। सभी लोग ट्रैफिक रूल तोड़ दे तो नहीं हो सकता। इसका मतलब ये स्केलेबल नहीं है। इसको अगर बड़े रूप में ले जाएं तो नहीं चल पाएगा। एक्सेप्शनल चल गया पर बड़े रूप में नहीं चलेगा, इसलिए धर्म नहीं है। चौथा प्रश्न, क्या ये सस्टेनेबल है? क्या ये लॉन्ग टर्म स्थायी रह सकता है? ये अगर ये लंबे समय के लिए भी स्थायी नहीं रह सकता तो भी ये धर्म नहीं है। तो ये चार प्रश्न खुद से पूछिए और जो भी आपको उत्तर हां में मिले तो जानिए ये सामान्य धर्म है। पहला, क्या लंबा ये मेजॉरिटी के इंटरेस्ट में है? क्या दूरगामी इसके परिणाम अच्छे होंगे? क्या ये स्केलेबल है या ये सस्टेनेबल है? अगर उत्तर है हां, आंख बंद करके कर जाइए, ये धर्म है। आगे बढ़े। जब आप स्वधर्म का पालन करते हैं तो क्या होता है, और जब आप सामान्य धर्म का पालन करते हैं तो क्या होता है? सामान्य धर्म का पालन करने से तीन फायदे होते हैं। पहला, आपका अंतर मन बड़ा शुद्ध और शांत रहता है। आपको हमेशा लगता रहता है मैंने सही किया, जो करा जाना चाहिए था मैंने वो किया। और आपको पता है रात को चैन की नींद सोने के लिए सबसे अच्छा तकिया कौन सा है?
प्योर कॉन्शियसनेस का तकिया, शांत और शुद्ध चित्त का तकिया। बिल्कुल शुद्ध चित्त वाले लोग बहुत चैन से सो पाते हैं। क्लियर चित्त होता है, क्लियर कॉन्शियसनेस, क्लियर कंसाइंस होता है, नो गिल्ट, कोई गिल्ट नहीं होगा आपको। Third, in the long run आपको बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे। हो सकता है इमीडिएट भी मिले, पर लॉन्ग रन तो मिलेंगे ही, पुण्य जिसको कहते हैं। तो क्लियर कंसाइंस होगा, कभी आपको गिल्ट नहीं होगा, और तीसरा पुण्य आप अर्जित कर पाएंगे। अब हम दूसरे प्रकार के धर्म पे जाएं। दूसरा इज विशेष धर्म। विशेष धर्म नाम से ही क्लियर है, ये विशेष है, ये सिचुएशनल है, कंटेक्स्ट स्पेसिफिक है, स्पेशल केसेस में लागू होता है, रोल स्पेसिफिक है, हर रोल का अपना धर्म है इसका। तो रोल के अनुसार जो बदले उसी को हम कहेंगे विशेष धर्म। मेरी ड्यूटीज, मेरे कर्तव्य, तो मेरे रोल से जो संबंधित है वो क्या है? विशेष धर्म। वो जो धर्म था वो तो मैं इंसान हूं इसीलिए हो गया, रोल कोई निभाऊं ना निभाऊं, इंसान हूं तो सामान्य धर्म लागू हो गया। पर मैं जिस रोल में जाऊंगा उस रोल के अनुसार विशेष धर्म होगा। जैसे क्या क्या रोल है? पिता के रूप में, भाई के रूप में, आपका मैनेजर के रूप में रोल है, पति के रूप में रोल है, बॉस के रूप में रोल है, पत्नी के रूप में रोल है, बहन के रूप में रोल है, अधिकारी के रूप में रोल है, मैनेजर के रूप में रोल है, सिस्ट-, माता के रूप में रोल है, कितने सारे रोल हैं। ये रोल्स हैं हमारे। विशेष धर्म तब तक ही लागू होता है जब तक आप उस रोल में हैं। जैसे ही आप उस रोल से अलग हुए और धर्म खत्म। जैसे अभी कुछ समय पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के पिताजी का देहावसान हुआ, देहांत हुआ। वो जा न सके इस कोरोना बीमारी के चलते। उन्होंने पत्र लिखा और लिखा, मेरे पूर्व आश्रम के पिताश्री का देहावसान हो गया, मुझे बहुत दुख है। और अपने परिवार के लिए उन्होंने एक संदेश भी भेजा। जब तक उन्होंने संन्यास नहीं नहीं लिया था वो पुत्र के रोल में थे। उन्होंने बड़ा स्पष्ट लिखा, पूर्व आश्रम के पिता, क्योंकि अब मैं उस रोल में नहीं हूं। तो विशेष धर्म कब तक लागू होता है? जब तक आप उस रोल में होते हैं तब तक वो धर्म आप पे लागू होता है। उन्होंने संवेदनाएं बताई और एक अच्छा उदाहरण प्रस्तुत किया पूरे देश के सामने कि मुख्यमंत्री स्वयं कर्तव्य निष्पादन के चलते, कर्तव्य निष्पादन सामान्य धर्म, जो मेजॉरिटी को बेनिफिट दे सकता है, उसके चलते नहीं गए। आगे बात करें। सो, जब तक आप उस रोल में है, विशेष धर्म लागू होगा। यह धर्म इसीलिए है क्योंकि मैं अकेला नहीं हूँ, मैं आइलैंड नहीं हूँ। No man is island. मैं इस कायनात से जुड़ा हुआ हूँ। I am a part of the whole. इस कायनात में, इस क्रिएशन में मेरा भी रोल है और मुझे अपना रोल अच्छे से निभाना चाहिए। ये जो ह्यूज मशीनरी है, भले आप अपनी कंपनी को मशीनरी मान लें, परिवार को मशीनरी मान लें, उस मशीनरी में जो आपका रोल है उसको आपको निभाना है और उसी को विशेष धर्म कहेंगे। अब पता कैसे लगाऊँ कि मेरा रोल क्या है? तो पहली चीज, आप ये जानिए कि उस रोल में आपसे अपेक्षित क्या है, आपके कर्तव्य क्या है। यही कर्तव्य आपका धर्म है। विशेष धर्म में जो कर्तव्य है आपके, वही आपका धर्म है। उस विशेष रोल में जो कर्तव्य है आपके, वही आपका धर्म है। अन्यथा अगर आप कंपनी में काम कर रहे हैं तो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स पढ़िए, एसओपीज, वो आपको बताएँगे कि आपके कर्तव्य क्या है, वही धर्म है। यदि आप सरकारी नौकरी में हैं तो आपकी नौकरी का एक एक्ट लगा होगा, सिविल सर्विसेज एक्ट जिसे कहते हैं, उसे पढ़िए, वही धर्म है। सो इस तरह से आपको जानकारी मिलेगी। पर अब यहाँ क्या है, कॉन्फ्लिक्ट होता है, क्योंकि सामान्य धर्म में तो कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, सामान्य धर्म तो सबके लिए एक जैसा है, पर विशेष धर्म तो अलग-अलग है। तो यहाँ होता है रोल कॉन्फ्लिक्ट। कैसे होता है, चलिए हम बताते जा रहे हैं, आप भी अपने अपने रोल कॉन्फ्लिक्ट याद कीजिए। एक पुलिस ऑफिसर है, कोरोना टाइम्स है, उनको नौकरी करना है, ये उनका विशेष धर्म है, पर वो माँ भी है, बच्चे की देखभाल करना भी उनका विशेष धर्म है। तो अब दो रोल है, एक माँ और एक पुलिस ऑफिसर। अब इन दोनों के साथ कैसे जस्टिस करें? बाहर जाते हैं तो बच्चे को खतरा है जब आके उसको बाहों में लेते हैं, और बाहर नहीं जाएँ तो अपनी नौकरी के साथ न्याय नहीं कर रहे। Role conflict. और मैं एक एम्प्लॉय हूँ, कहीं नौकरी करता हूँ किसी कंपनी में, मेरा विशेष धर्म है बॉस की बात मानना, बिल्कुल ठीक बात। तो मैं एक सबॉर्डिनेट भी हूँ बॉस के लिए, पर मैं एक कंपनी का मुलाजिम भी हूँ। तो अब मेरे पास दो रोल है, as a employee and as a subordinate. मैं उस कंपनी का एम्प्लॉय हूँ और सबॉर्डिनेट भी हूँ। अब बॉस मुझे वहाँ साइन करने को कह रहा है जिससे मैं कंपनी को धोखा देता हूँ, अगर मैं वहाँ साइन करता हूँ तो अगर मैं कंपनी को धोखा देता हूँ तो मेरा जो रोल एज एन एम्प्लॉय है उसके प्रति मैं न्याय नहीं कर रहा, और अगर मैं बॉस की बात नहीं मानता तो फिर मैं अच्छा सबॉर्डिनेट नहीं हूँ। Role conflict.
ऐसे बहुत सारी सिचुएशन, जैसे अभी ऐसा एक केस आया, हालांकि ये केस सबजुडिस है, पर जो केस सामने आया, एक बहुत बड़ी बैंक की सीएमडी थी, उन्होंने जैसा पेपर में छपा कि उन्होंने अपने पति को फायदा पहुंचाने के लिए उस बैंक से लोन दिलवाया और काफी बड़ा लोन दिलवाया। उसके बाद उन पे इंक्वायरी बैठी और अभी इंक्वायरी चल रही है, मामला जुडिशरी में है। अब जब आप बैंक के सीएमडी हैं तो विशेष धर्म यह है कि बैंक की हित की रक्षा करें, पर जब आप एक पत्नी हैं तो अपने पति की मदद करना भी आपका धर्म है। अब आप इन दोनों धर्म के साथ कैसे कोइंसिडेंट, इनका कैसे आप साथ में पटरी बिठाएंगे? तो ये रोल कॉन्फ्लिक्ट विशेष धर्म की एक समस्या है। यही रोल कॉन्फ्लिक्ट arjun के सामने आ गया। द्रौपदी का पति है, पत्नी के सम्मान की रक्षा के लिए युद्ध लड़ना पड़ेगा, और दूसरी तरफ द्रोणाचार्य का शिष्य है, अब शिष्य कैसे गुरु को मारेगा? Role conflict. यही भीष्म के साथ हुआ, तभी उन्होंने शपथ ली थी, भीष्म प्रतिज्ञा की थी। यही भगवान राम के साथ हुआ जब उन्होंने अपने पिता के लिए वनवास किया। राजकुमार और पुत्र का धर्म, रोल कॉन्फ्लिक्ट। सो जब भी इस तरह का कॉन्फ्लिक्ट आए, हमें पता है आप में से भी बहुत सारे लोग इस तरह के कॉन्फ्लिक्ट से गुजरते होंगे। अंदर ही अंदर लगातार एक कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता है। कई बार घरों में कॉन्फ्लिक्ट आता है, पुत्र के रूप में आपका दायित्व और पति के रूप में आपका दायित्व आपस में टकराते हैं। इस तरह के बहुत सारे दायित्व आपके, आपके अंदर टकराते हैं। इस स्थिति में कैसे इसे सॉल्व करें? तीन प्रश्न खुद से पूछिए। पहला प्रश्न, जब भी आप में दो रोल में कॉन्फ्लिक्ट हो जाए तो पहला प्रश्न, consider the larger interest of all involved. Larger interest किस में है? लार्जर इंटरेस्ट क्या है? अब उस पुलिस ऑफिसर के केस में देखें, यदि वो जॉब पे जाती हैं तो शायद हजारों लोगों को कोरोना से बचा पाएंगी, और अगर वो जॉब पे नहीं और नहीं जाती तो एक बच्चे को बचाएंगे। लार्जर इंटरेस्ट क्या है? दूसरा, look at the implication of the failure in case of each role. किसी भी रोल में अगर आप फेल हो गए तो उसका इंप्लीकेशन कितना बड़ा होगा, कितना बड़ा उसका असर होगा, उस पर भी विचार कीजिए कि यदि मैंने बैंक से कुछ किया और इतना बड़ा लोन बैंक में गया और अगर वो नहीं वापस आया तो क्या असर होगा, और अगर मैंने पति की एक बात नहीं मानी तो क्या असर होगा मेरे रिश्ते पर।
तीसरा, look at possibility of recovery after such a failure. अगर कोई ऐसा डैमेज हो जाता है, क्वेश्चन नंबर टू में उत्तर मिला आपको कोई डैमेज हुआ, तो उसके बाद रिकवरी के चांसेस कितने हैं? क्या स्थिति संभाल पाएंगे हम? क्या हम उस स्थिति को देख पाएंगे? तो रिकवरी के चांसेस कितने हैं? यह तीसरा प्रश्न खुद से पूछिए। इसके बाद जो उत्तर मिले उस आधार पर आप निर्णय लीजिए। जैसे अगर मैं कंपनी के साथ बेईमानी करता हूं मेरे बॉस के कहने पर, तो लार्जर इंटरेस्ट पे क्या है, कंपनी के ज्यादा एम्प्लॉइज को नुकसान होगा, शायद बॉस मुझसे नाराज हो, वो तो रिपेयरेबल है भी, बॉस का ट्रांसफर हो सकता है, मेरा ट्रांसफर हो सकता है, पर कंपनी का लॉस क्या रिपेयरेबल है? ये सब प्रश्न सोचने होंगे। अगला, तो इसके रिजल्ट्स क्या होते हैं विशेष धर्म का पालन करने से? पीस ऑफ माइंड मिलता है, रिग्रेट नहीं होता, आप शांत आपका मन रहता है और आपको फिर कभी रिग्रेट नहीं होगा। भाई जो सही लगा मुझे उस रोल में मैंने किया। इसी को कई बार राजधर्म कहते हैं। वाजपेयी जी जब प्रधानमंत्री थे और गुजरात में गए थे, तब उन्होंने वो उस समय के जो मुख्यमंत्री थे गुजरात के, गुजरात में काफी दंगे थे उस समय, दंगे भड़के हुए, तो वहां के मुख्यमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री ने कहा था अपने राजधर्म का पालन कीजिए। गुरु धर्म, शिष्य धर्म, ये सभी रोल बेस्ड धर्म है और इसको नहीं समझ पाने का खामियाजा उठाना पड़ता है। एक मिलग्रिम्स एक्सपेरिमेंट हुआ है। एडोल्फ हिटलर ने आदेश दिया कि बहुत सारे ज्यू को कंसंट्रेशन कैंप में मार डाला जाए। अब आदेश तो बर्लिन में बैठ के दे रहे थे, पर उस आदेश की जो तामील कर रहे थे, एग्जीक्यूट कर रहे थे, उनमें प्रमुख थे Adolf Eichmann. Adolf Eichmann, he was a lieutenant colonel, और उन्होंने हजारों हजारों लोगों की चमड़ियां उखेड़ दी। हॉलोकॉस्ट में, कंसंट्रेशन कैंप में इस कदर लोगों को मारा कि इतिहास थर्रा गया। अब बात यह उठी कि ये इचमैन ने ऐसा क्यों किया? उसके दो रोल्स थे। एक रोल हिटलर के प्रति था उसके पास एज ए सबॉर्डिनेट, और एक रोल उसका था इंसानियत के प्रति, सामान्य धर्म। और आज तक चूंकि उसने सामान्य धर्म की अवहेलना की और विशेष धर्म का पालन किया, उसका नाम सम्मान से नहीं लिया जाता।
अब हम तीसरे धर्म की तरफ आ जाएं, हम इचमेन पे फिर से आएंगे, तीसरे धर्म, तीसरे धर्म पे आए। इसका नाम है गुण धर्म। गुण धर्म क्या अर्थ हुआ इसका? गुण मतलब specific qualities on an subject matter. किसी भी सब्जेक्ट का, किसी भी मैटर की, किसी भी व्यक्ति की स्पेसिफिक क्वालिटीज को ही कहते हैं उसका गुण। जैसे पत्थर का क्या गुण है, शकर का गुण उसकी स्वीटनेस है, पानी का गुण उसकी लिक्विडिटी है, शरीर का गुण क्या है, इसके सिक्स फोल्ड मॉडिफिकेशन, अस्थि ये होता है, जायते ये पैदा होता है, विपर्यते इसका शरण होना चालू होता है, अपक्ष्यते ये खत्म होने लगता है, प्रणश्यति ये पूरा खत्म हो जाता है। तो इसमें मेटा वर्धते, इसमें मेटामॉर्फोसिस भी होता है। तो अस्ति जायते वर्धते विपर्यते अपक्ष्यते प्रणश्यति, ये शरीर में होता है, ये होता है, ये पैदा होता है, ये बढ़ता है, इसमें मेटामॉर्फोसिस रूपांतरण होता है, इसका पतन होना चालू होता है और इसका प्रणश्यति ये खत्म हो जाता है। तो ये शरीर का धर्म है, गुण धर्म। तो व्यक्ति के रूप में आपका गुण धर्म क्या है? As an individual distinct characteristics आपकी क्या है, आपका एप्टीट्यूड, एबिलिटीज, आपका खुद का फ्लेवर क्या है, जिसको कई बार लोग कहते हैं मेरा नेचर। ये क्या हो गया? गुण धर्म। ये आपका तीसरा गुण धर्म है। ये इंडिविजुअल स्पेसिफिक है। विशेष धर्म रोल स्पेसिफिक था, गुण धर्म इंडिविजुअल स्पेसिफिक, ये रोल पर निर्भर नहीं करता। अब आपको पता कैसे लगेगा कि आपका कौन सा धर्म है, आपका गुण धर्म क्या है? तो ये चार प्रश्न खुद से पूछिए, आपको उत्तर मिल जाएगा। अगर आपको जानना है कि आपका गुण धर्म क्या है। पहला, something that I enjoy और लव डूइंग। वो एक चीज क्या है जिसको करने में मुझे बहुत मजा आता है, I love doing it. सोचिए, उसको लिख लीजिए कहीं, इस एक्टिविटी को करके देखिएगा। दूसरा प्रश्न, something that I am naturally good at. मेरी ब्लेसिंग्स क्या है, वो क्या चीजें हैं जिसमें मैं स्वतः रूप से बहुत अच्छा हूं, I am naturally very good at, लिख लीजिए। तीसरा, something that I can grasp with ease and interest. कोई चीज जिसको मैं बड़ी आसानी से ग्रेस्प कर सकता हूं, वो मेरा ये तीसरा क्वेश्चन का उत्तर लिखिए। मुझे समझने में बिल्कुल तकलीफ नहीं होती, स्वतः मैं समझने लगता हूं उन चीजों को, बहुत अच्छे से ग्रेस्प कर पाता हूं। Last, Something for which I have an inborn talent, जिसके लिए मेरे अंदर इनबॉर्न टैलेंट है, बाय बर्थ ही मुझमें वो टैलेंट है। ये चारों चीजें आप लिखिए, इनका जोड़ देखिए, इनका जो जोड़ है वही आपका गुणधर्म है। तो ये गुणधर्म बनता कैसे है, आया कहां से? तो शास्त्र कहते हैं कि ये पूरी कायनात तीन गुणों से मिलके बनी है, सत्व, रज और तम। सत्व, रज और तम। तो मैं भी इन्हीं तीनों गुणों से मिलके बना हूं। सो मेरे अंदर मेरा जो गुण है, मेरा गुण धर्म भी इन तीनों से मिला है। सत्व का मतलब कंटेम्पलेशन, थिंकिंग, इंट्यूटिव, इंटेलिजेंस। मेरे अंदर जो इंटेलिजेंस है, सोचने की क्षमता है, शांत रहने की क्षमता है, विचार करने की क्षमता है, ये सब है सत्व। पहले आप फिर मैं, मानवता जो मेरे अंदर है। दूसरा रजस, एक्टिव, कॉम्पिटिटिव, डायनामिक, एंथुजियास्टिक। मेरे अंदर जो ऊर्जा है कुछ कर गुजरने के लिए, वो है रज, कॉम्पिटिटिवनेस। पहले मैं फिर आप, ये भावना रज। तीसरा इज तम, डलनेस, लेथार्जी, लेजीनेस, इनर्शिया, पड़ा रहने का मन होता है कई बार, उठे ही नहीं, आलस्य, ये सब तम है। जब ये तीनों मिक्स होते हैं गुण, तब मैं बनता हूं। तो हम में से सब लोगों में ये तीनों गुण हैं, पर अलग-अलग प्रोपोर्शन में है। इसीलिए हम लोग अलग-अलग तरह के व्यक्तित्व हैं। इसी को चार वर्ण कहा गया शास्त्रों में, ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र और वैश्य। ये जन्म आधारित नहीं है, ये कर्म आधारित है और ये गुण आधारित है। मेरा जैसा गुण वो मेरी कास्ट है, वही मेरा वर्ण है। जैसे यदि मैं, मुझमें सत्व बहुत ज्यादा है तो मैं सीकर हूं, एक्सप्लोरर हूं, तो मैं किसी के भी घर पैदा हुआ हूं, मैं गुण ब्राह्मण हूं। मुझमें ऊर्जा बहुत है करने की, मैं दुनिया बदलना चाहता हूं, मेहनत करना चाहता हूं, लोगों की सेवा करना चाहता हूं। मैं किसी के भी घर पैदा हुआ हूं, मैं गुण क्षत्रिय हूं। मेरा दिमाग व्यापार में चलता है, एक्सचेंज में चलता है। मैं खुद को बड़ा बनाना चाहता हूं, नाम कमाना चाहता हूं, दुनिया घूमना चाहता हूं।
और उसके बाद लोगों की भी मदद करूंगा। मैं किसी के भी घर पैदा हुआ हूं, मैं जो भी कर रहा हूं, मैं गुण वैश्य हूं। मेरा दिमाग बहुत तेज नहीं चलता, पर मैं बहुत अच्छा फॉलोअर हूं। आप आदेश दीजिए, मैं कर गुजरूंगा। I am excellent in execution. मैं जबरदस्त हूं एग्जीक्यूट करने। मैं कहीं भी पैदा हुआ हूं, ब्राह्मण के घर ही पैदा क्यों ना हुआ हूं, मैं गुण शूद्र हूं। सो मैं करियर कैसा मुझे चुनना चाहिए, जैसा मेरा डिस्पोजिशन है उस अनुसार हर माता पिता का यह ड्यूटी है अपने बच्चे के गुण धर्म को पहचाने और उसको उसी दिशा में आगे बढ़ाइए, वो महान कार्य करेगा। पर यदि आपने उसको उसके गुण धर्म के विपरीत किसी दिशा में बात डाला, क्योंकि आप आईएएस ना बन सके तो आप चाहते हैं बच्चा बन जाए, आप इंजीनियर ना बन सके तो बच्चा कर ले, या आप उसके साथ उचित नहीं करेंगे। यदि बच्चा अपने गुण धर्म में करियर बनाता है तो उसको अपने पूरे जीवन में एक दिन भी नौकरी नहीं करनी पड़ेगी। कल्पना कीजिए ऐसा जीवन कि एक दिन आपको नौकरी ना करना पड़े, पूरा जीवन आप वो कर रहे हैं जिसके लिए आप पैदा हुए हैं। आप कितना प्रसन्नता से जीवन जिएंगे, आपकी उम्र बढ़ेगी और आप बहुत प्रसन्न और सक्सेसफुल होंगे। और अगर आप सक्सेसफुल नहीं भी हो पाए तो भी कम से कम आप प्रसन्न जरूर रहेंगे। इसीलिए जरूरी है गुणधर्म में आगे बढ़े। तो इसका रिजल्ट क्या होता है गुणधर्म का? Joy and happiness. जो भी व्यक्ति अपना गुणधर्म में आगे बढ़ता है वो हमेशा खुश मिलेगा। वो कहीं बैठ के बांसुरी भी बजा रहा होगा, बड़ा खुश मिलेगा आपको, क्योंकि वो अपने गुणधर्म को निभा रहा है। आप उसे कुछ भी कहें, और अगर आपको इसको ज्यादा जानना है तो Vedanta Series में जाइए, वर्णाश्रम को पढ़िए, उसमें आपको इसका डिटेल मिलेगा। वर्णाश्रम के ऊपर पूरा एक ऑडियो है एक घंटे का, प्लीज उसको सुनिए। अब ये तीनों धर्म हो गए, सामान्य धर्म, विशेष धर्म और गुण धर्म। अब मान लीजिए जीवन में ऐसी स्थिति आ जाए कि तीनों धर्म ही आपस में टकरा जाए, तब कैसे निर्धारित करें कि सही क्या है? तो दोस्तों बिल्कुल स्पष्ट उत्तर सुनिए। सबसे पहले सामान्य धर्म, किसी भी सूरत में उसे मत छोड़िए। उसके बाद विशेष धर्म और अंतिम में गुण धर्म। यही रूल है। सबसे पहले तवज्जो दीजिए सामान्य धर्म को, फिर विशेष धर्म, फिर गुण धर्म। तो आप ये जानिए कि जब भी आप किसी भी परेशानी में हो, अभी आप जिस भी परेशानी में हैं उसको सोचिए और आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं तो सुनिए हमारी बात।
एक धर्म होगा इन तीनों में से जिसको आप कहिए मुख्य धर्म है, और दूसरा होगा गौण धर्म जो कम इंपॉर्टेंट होगा। जरा समझ लेते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, ठीक, आपको म्यूजिक बहुत पसंद है। अब हुआ ये कि बहुत समय से आप एक महान संगीतकार को सुनना चाहते थे और आज जिंदगी में पहली बार आपके जीवन में वो महान संगीतकार आ गया, आपके शहर में वो आ गया और आज उसका कंसर्ट है और टिकट आपके हाथ में है। You are so delighted and excited कि आज आपको जाना है। आप ऑफिस से घर पहुंचे। अच्छा, आपका गुण धर्म क्या है? You are a music freak, you love music. तो आपका गुण धर्म आपको क्या कहेगा? जाके देखो, स्वाभाविक है, टिकट आपके हाथ में। अब आप घर पहुंचे, पता पड़ा कि आपके बेटे की कल एग्जाम है मैथ्स की, और आप ही उसे मैथ्स पढ़ाते हैं और वो आपसे ही मैथ्स पढ़ के समझ पाता है। अब आप क्या करेंगे? क्योंकि अब है विशेष धर्म वर्सेस गुण धर्म। गुण धर्म कह रहा है जाके म्यूजिक देखिए, और विशेष धर्म क्या कह रहा है? रोल ऑफ बेस धर्म। पिता का दायित्व निभाइए, बच्चे को पढ़ाइए। तो आंसर बड़ा सिंपल है, विशेष धर्म हमेशा गुण धर्म से ज्यादा ताकतवर होता है। तो आंसर इज आप घर पे रुकिए और उसको पढ़ाइए। चलिए आगे बढ़े। इससे आपको रिग्रेट नहीं होगा और पीस ऑफ माइंड मिलेगी। ठीक, हाँ, जॉय और हैप्पीनेस थोड़ी कम हो जाएगी आपकी, बट यस, एक और सिचुएशन है, आपको बहुत समय से आपको नौकरी नहीं मिल रही थी, बड़े परेशान थे आप, इतना दुखी परेशान, घर भी नहीं चला पा रहे थे। अचानक एक व्यक्ति ने आपको नौकरी दे दी, आपके एम्प्लॉयर ने आपको नौकरी दे दी, उसको आपका एम्प्लॉयर बन गया, अब आप उसके यहाँ नौकरी कर रहे हैं, उसके बिजनेस में काम कर रहे हैं। अब एक कस्टमर आया दुकान पे और आपके ओनर ने आपको कहा कि उसको चीट करके, झूठ बता के प्रोडक्ट बेच दो। अब आपका विशेष धर्म क्या कहता है? बॉस की बात मानो, जिसने नौकरी दी है उसकी सुनो यार आप। पर सामान्य धर्म क्या है यहां? इंसानियत को धोखा नहीं दे सकते। यही तो कर्ण की समस्या थी, उसके दुख के पल में दुर्योधन आया था, तो विशेष धर्म था मित्र धर्म। पर कर्ण ये भूल गया कि विशेष धर्म गौण धर्म है, मुख्य धर्म हमेशा होगा सामान्य धर्म। इसीलिए जब कर्ण ने भीष्म पितामह से पूछा, मैं अर्जुन से ज्यादा योग्य हूं पर हर बार मैं अर्जुन से हार क्यों जाता हूं? विराट युद्ध में हार गया, एक बार पहले और हार गया।
तो भीष्म ने कहा कि तुम क्या, मैं भी अर्जुन से हार जाऊँगा, क्योंकि हम दोनों भले शिष्य हो परशुराम के, किंतु हम लोग सामान्य धर्म का पालन नहीं कर रहे। और सामान्य धर्म सबका हित है, और सबका हित वही है जो पांडव जिस तरफ है। न्याय की स्थापना होनी चाहिए, जस्टिस। सो इस केस में क्या करेगा व्यक्ति? सटनली उसको अपने ओनर को साफ मना करना चाहिए, भले नौकरी जाए पर उसको मानवता को धोखा नहीं देना चाहिए। ठीक, और उदाहरण हम लेके देखें, यही उदाहरण अगर आप याद करें, हम बता रहे थे हिटलर और एडोल्फ आइखमैन का था कि एडोल्फ आइखमैन ने अब हिटलर के आदेश को मानने के लिए सामान्य धर्म को छोड़ दिया, विशेष धर्म निभाने लगा। ज्यू लोगों की यूरोप में 75% of the Jew population was killed. उसने विशेष धर्म निभाया पर मानवता का धर्म भूल गया। और ये कई बार नौकरियों में भी होता है दोस्तों। एक मिलग्राम विद्वान हुए, उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया। वो एक्सपेरिमेंट ये पता लगाता है कि ऐसा क्या हो जाता है व्यक्ति को जब नौकरी में जाता है, वो इंसानियत भी कई बार भूल जाता है आदेशों का पालन करने हुए। तो एक, एक लाइन में हम उस पर बताएं आपको, और रुचि हो तो देखिए मूवी द एक्सपेरिमेंटर, मूवी का नाम है द एक्सपेरिमेंटर। उसमें क्या हुआ, मिलग्राम ने एक्सपेरिमेंट किया कि भाई लोगों को इकट्ठा किया, कुछ एक व्यक्ति टीचर बना, कुछ स्टूडेंट बने, टीचर और स्टूडेंट। अब टीचर स्टूडेंट से क्वेश्चन पूछेगा और अगर स्टूडेंट गलत आंसर देगा तो टीचर को उसको बिजली के झटके देने हैं, 50 से 450 वॉट तक के झटके। टीचर ने प्रश्न पूछा और स्टूडेंट ने गलत उत्तर दिया तो उसको बिजली के झटके मिलेंगे। अब हुआ ये कि स्टूडेंट एक्सपेरिमेंटर से, मतलब मिलग्राम से पहले ही मिला हुआ था, स्टूडेंट को कोई झटका नहीं लगने वाला था, पर यह बात टीचर को नहीं पता थी। टीचर को मिलग्राम ने कहा कि जैसे ही स्टूडेंट ने गलत बोला तुम बटन दबाना और उसको झटका देना बिजली का। और स्टूडेंट को चुपचाप उसने अलग से कह दिया था कि जब ये बटन दबाए तुम्हें झटका तो नहीं लगेगा, पर तुम जोर से चिल्लाना, आ मुझे लग गई, जोर जोर से चिल्लाने लगना, जितना बड़ा बटन दबे उतनी तेज चिल्लाना। तो वास्तव में कोई करंट नहीं था और ये टीचर को कुछ पता नहीं था कि ऐसा होने वाला है। तो सड़क से कुछ लोगों को बुला लिया जो टीचर बनने को तैयार थे। पीछे मिलग्राम खुद बैठ गए। पहले गलत उत्तर पे उसने झटका दिया 15 वोल्ट का, वो चिल्लाया, उसने गहरी सांस ली टीचर ने। फिर दूसरे गलत उत्तर पे उसने फिर से 30 वोल्ट का झटका दिया, वो और तेज चिल्लाया। टीचर को थोड़ा अजीब लगा, अच्छा वो जानबूझ के गलत उत्तर दे रहा था, हाँ सारा स्टूडेंट्स जानबूझ के गलत उत्तर दे रहा। चौथे पांचवें गलत उत्तर में जब 100-200 वोल्ट के करंट आने लगे, वो चीखने लगा। तब टीचर ने पीछे पलट के मिलग्राम को कहा, सर वो मर जाएगा।
तो उन्होंने कहा ये एक्सपेरिमेंट की आवश्यकता है, आप जारी रखिए। उसने फिर झटका दिया 200, 300, 400 वॉट तक, क्योंकि वो पीछे से बार बार एक्सपेरिमेंटर कहता जा रहा था नहीं आप कंटिन्यू कीजिए, आपको करना ही पड़ेगा। आप जान के चकित रह जाएँगे, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जैसे देश में भी 66% लोगों ने 300 वॉट से ज्यादा करंट दिया लोगों को। और हम आपको याद दिला दें, घर में मात्र 220 वॉट की बिजली चलती है। तो जो अमेरिका ये कह रहा था कि इचमैन ने ऐसा कैसे कर दिया, आदेशों के पालन में ऐसा कैसा अंधा हो गया कि सामान्य धर्म भूल गया, मिलग्राम एक्सपेरिमेंट ने ये एस्टेब्लिश किया कि इंसान करता क्या है जब उसे ऊपर से आदेश आते हैं और उस कारण जब वो गलत करता है तो वो से, वो ये सोचता है ये गलती का बोझ मेरे ऊपर तो आएगा ही नहीं। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि मुझे तो आदेश मिला, मैं कर रहा हूं, और यही उसकी गलती होती है। आपको भले जो भी आदेश मिला हो, आप सामान्य धर्म का अवहेलना नहीं कर सकते। कई बार कई देशों में कहा जाता है कि अपराध होता है और जनता की एफआईआर नहीं हो रही क्योंकि ऊपर से किसी ने बोल दिया है कि एफआईआर नहीं, प्रेशर आ गया है। ऐसी खबरें पेपर में सुनने में आती। सामान्य धर्म है, भले कुछ हो जाए, मानवता की सेवा करें, विशेष धर्म को भले आप छोड़ दें। So this is how it goes. एक आखिरी उदाहरण हम लें। आपका गुण धर्म है कि आप बड़े इंट्रोवर्ट हैं, आप बहुत शांत हैं, बोलते नहीं है ज्यादा, लोगों से इंटरेक्ट नहीं करते। आप कार चला के जा रहे हैं, सड़क पे एक्सीडेंट हो गया, सामान्य धर्म में उसकी मदद करना, आप क्या करेंगे? अगर आप उसकी मदद नहीं कर रहे हैं तो फिर आप गलत कर रहे हैं। ठीक। सो अब हमने ये समझा कि कुछ भी हो जाए सबसे पहले सामान्य धर्म, फिर विशेष धर्म और अंतिम में गुण धर्म। अन्यथा आप जो भी कर रहे हैं वो अधर्म है। चलिए अब एक और छोटा सा केस ले लें और थोड़ा समझ लें। इन तीनों धर्मों में अगर ओवरलैप हो जाए और ऐसी स्थिति आ जाए कि एक तरफ तो सामान्य धर्म हो और विशेष धर्म हो, ये दोनों सही हैं, आप सामान्य धर्म के अनुसार भी सही कर रहे हैं, विशेष धर्म के अनुसार भी सही कर रहे हैं, पर गुण धर्म के अनुसार आप सही नहीं कर रहे। जैसे आपका नेचर है, आप अहिंसक हैं, किसी को मारते नहीं हैं, पर यदि आपके मां पर आंच आए तो, कोई आपकी मां से मिसबिहेव करे तो, तो भी क्या आप अहिंसक रहेंगे? सामान्य धर्म है और विशेष धर्म, पुत्र के रूप में भी और मानवता के नाते भी आपको मां का कल्याण करना चाहिए, उनकी मदद करनी चाहिए। इसी को आपत धर्म कहते हैं, आपात धर्म। तो कई बार एक सिचुएशनल ड्यूटी आती है यही बात ने प्रेरित किया भारतीय स्वतंत्रता संग्रामियों को। लोकमान्य तिलक अपनी Geeta रहस्य में लिखते हैं कि अहिंसा अच्छी बात है, पर अगर कोई तुम्हारे मां के आंचल पे आघात करेगा तो भी क्या तुम चुप रहोगे? और इस बात ने प्रेरित किया लोगों को कि धर्म यही है कि लड़ें। यही बात कुंती ने कही थी युद्ध होने से पहले, जब krishna ने पूछा क्या मैसेज है पांडवों के लिए, तो कुंती ने कहा था उनके लिए मैसेज यही है कि जिस दिन के लिए क्षत्राणियां अपने बच्चों को जन्म देती हैं, आज वो दिन आ गया है, धर्म की स्थापना कीजिए। ठीक है, तो इस तरह से हम समझ पाए। अगर ऐसी स्थिति बने, एक दूसरा केस लें जिसमें सामान्य धर्म नॉर्मल है और विशेष धर्म में भी कोई परेशानी नहीं है और आप अपना गुण धर्म निभाना चाहते हैं, तो इसी को हम हॉबी कहते हैं। जहां सामान्य धर्म नॉर्मल हो, गुण धर्म, सामान्य धर्म नॉर्मल हो, विशेष धर्म नॉर्मल हो और केवल गुण धर्म चले, तो इसको हम कहेंगे हॉबी। सो दोस्तों, इस बात को हम अच्छे से समझ पाए कि किस समय हमें किस धर्म का पालन करना चाहिए। चलिए, तो अब अधर्म क्या है फिर? कोई भी एक्शन जो इन तीनों में से किसी भी एक से या तीनों से अलाइंड ना हो, वो अधर्म है। फिर से हम कह दें, कोई भी एक्शन जो इन तीनों में से कोई एक या तीनों के ही विपरीत हो, तीनों में से किसी एक के विपरीत हो या तीनों के ही विपरीत हो, तो जो आप कर रहे हैं वो है अधर्म। यही अधर्म की परिभाषा है। अब सबसे इंपॉर्टेंट, स्वधर्म क्या है? krishna अभी Geeta जब आगे बढ़ेगी कहेंगे अर्जुन स्वधर्म का पालन करो। तो स्वधर्म क्या है? स्व मतलब my own, धर्म मतलब धर्म। तो धर्म मतलब ये तीनों का ही कॉम्बिनेशन। तो स्वधर्म का मतलब सामान्य धर्म प्लस विशेष धर्म प्लस गुण धर्म, इसी को मैं स्वधर्म कहूंगा। ऐसा धर्म जिससे सामान्य धर्म की भी अवहेलना ना होती हो, मानवता का भी शर्मसार ना होती हो, जो मेरा विशेष धर्म है मैं उसका भी पालन करूं और जो मुझे करना पसंद है मैं वो भी करूं। यही तो अर्जुन को krishna कह रहे हैं, अर्जुन लड़, क्योंकि तुझे तो तीर चलाना पसंद है, बचपन से आज तक तूने किया क्या है, तीर ही तो चलाए हैं, इसीलिए लड़, ये तेरा गुण धर्म है। फिर तेरी जाति क्या है, वर्ण क्या है, क्षत्रिय, विशेष धर्म भी है, तू पति है, तू क्षत्रिय है, लड़, विशेष धर्म। दो रोल बता दिए। और तीसरा सामान्य धर्म, धर्म की स्थापना के लिए लड़, मानवता के लिए लड़, because it is good for all. So इसीलिए स्वधर्म का मतलब ये जब तीनों हो, तो आपके स्वधर्म में जो सामान्य धर्म है उसे तो सब समझ जाएंगे, विशेष धर्म को वही समझ पाएगा जो उस रोल में से गुजरा हो। वो समझ पाएगा कि हाँ भाई मैं समझ सकता हूं, तुम एक बेटे हो, मैं भी समझ सकता हूं एक बेटा कैसे सोचता है, पर गुण धर्म और कोई नहीं समझ सकेगा, वो केवल आप समझेंगे। तो इसीलिए आपका स्वधर्म स्पेशल आपका है, आपके अतिरिक्त इस धरती पे किसी और कोई और नहीं समझ सकता आपका स्वधर्म क्या है। तो स्वधर्म से होता क्या है, जरा इसको समझ लें। जब आप स्वधर्म का पालन करते हैं तो क्या होता है? हमने बोला स्वधर्म का मतलब सामान्य धर्म प्लस विशेष धर्म प्लस गुण धर्म। तो जरा शॉर्ट में हम देख लें, जब आप सामान्य धर्म का पालन करेंगे तो क्या होगा आपके जीवन में? I am doing common good, आपको हमेशा लगेगा मैं सबके हित का काम कर रहा हूं। Peace रहेगी खुद के साथ और वातावरण के साथ। क्लियर कंसाइंस, अंतर्मन शांत रहेगा, कोई गिल्ट नहीं रहेगी, आप सबके जीवन में कंट्रीब्यूट करेंगे, आपको सिग्निफिकेंस फील होगा, आपका दिमाग, आप हेड और इंटेलेक्ट शांत रहेगा और आप सोल से काम कर रहे होंगे, सोल झोंक के काम करेंगे क्योंकि आपको अच्छा लगेगा। अब आ जाइए विशेष धर्म। विशेष धर्म भी आप निभा रहे हैं स्वधर्म में, तो, तो क्या होगा? आप अपनी ड्यूटी कर रहे हैं तो आप खुद के साथ Peace में रहेंगे, दूसरों के साथ Peace में रहेंगे, आपको पीस ऑफ माइंड मिलेगी, कोई रिग्रेट नहीं होगा, हाई परफॉर्मेंस करोगे आप उस रोल में, सक्सेस मिलेगी। एक्शन जो आपके हाथ में है उसे आप अच्छे से करेंगे, आप अपने बॉडी को भी मैक्सिमम यूज कर पाएंगे। तो वहां सोल था, ये बॉडी थी। तीसरा गुणधर्म भी आप निभा रहे हैं, तो you will enjoy a lot, तो you will be peaceful with self, you will be happy, happiness होगी और जॉय होगा, कोई फियर नहीं होगा, कोई प्रेशर नहीं होगा, क्योंकि ये काम करना आपको पसंद है। फीलिंग्स भी प्रसन्नता की होंगी, हार्ट एंड माइंड शांत रहेगा, तो माइंड बॉडी सोल तीनों शांत हो जाएंगी जब आप स्वधर्म करेंगे, तीनों कोऑर्डिनेट होकर काम करेंगे। इसी को कहते हैं योग। सोल तीनों हो जाएंगी, क्लैरिटी ऑफ थॉट्स होगी। तो अब जीवन में जब भी प्रश्न उठे, ऐसी स्थिति में मैं क्या करूं, लिख दीजिए तीनों धर्म और उत्तर दीजिए स्वधर्म करो। यही अर्जुन को कृष्ण कह रहे हैं। ठीक, स्वधर्म करेंगे तो आप हमेशा प्रसन्न रहेंगे। अब आगे बढ़े, फिर परधर्म क्या है? सीधी सी बात है, जो स्वधर्म नहीं है वही तो परधर्म है। तुम्हारा धर्म मेरे लिए परधर्म हो जाए, क्योंकि हमने पहले ही कहा सामान्य धर्म हम दोनों का एक जैसा है। अगर हम दोनों एक ही मां के पुत्र हैं तो हम दोनों का सामान्य धर्म भी एक जैसा है और हम दोनों का विशेष धर्म भी एक जैसा है पुत्र के रूप में, पर फिर भी हम दोनों का गुण धर्म अलग अलग है। तो, तो भी आपका स्वधर्म अलग है, मेरा अलग है, स्वधर्म का पालन करो।
परधर्म दूसरों का होगा। ये बिल्कुल वैसा अगर हम परधर्म का पालन करते हैं तो मुश्किल क्या होती है? मान लीजिए फुटबॉल मैच चल रहा है, गोलकीपर को देख के लगे यार फॉरवर्ड वालों के तो जीवन में बड़े मजे हैं, सारे गोल इन्हीं के नाम से होते हैं, ये फॉरवर्ड खेलते हैं और गोल करते हैं, पेपर में नाम छपता है, गोल्डन बॉल मिलती है, सब सब इन्हीं के हाथ का है। और वो सोचे कि अब मैं आगे आके खेलूंगा तो क्या होगा? पूरी टीम के लिए डिजास्टर हो जाएगा, ना खुद खेल पाएगा ना टीम को जीतने देगा। इसीलिए हम जब भी परधर्म करते हैं डिजास्टरस हो जाता है। अब एक अंतिम बिंदु की तरफ हम जाएंगे, ठीक। पुरुषार्थ जो है, सो अब हम क्या करें आज इस समय, इस बस स्थिति में हम क्या करें? तो जब भी आप कोई भी एक्शन करते हैं जो धर्म की तरफ जा रहा है, ठीक, एक्शन इटसेल्फ is पुरुषार्थ। पुरुषार्थ मतलब कर्म, बीज है ये, ठीक, कर्म है ये। तो पुरुषार्थ मतलब जब भी आप कोई कर्म करते हैं, तो ये दो ही तरह के कर्म हम कर पाते हैं, क्योंकि हमारे पास फ्रीडम ऑफ चॉइस है। एक वो धार्मिक होगा, दूसरा वो अधार्मिक होगा। जब आप धार्मिक कर्म कर, कार्य करेंगे, जब धार्मिक पुरुषार्थ करेंगे, तो या तो उसके दृश्य फल होंगे, धार्मिक मतलब सही कार्य करेंगे आप, तो या तो उसके दृश्य फल होंगे जो आपको दिखेंगे, मत पढ़िए एग्जाम में फेल हो जाएंगे, दृश्य फल है। मत पढ़िए आप मक्कार बन जाएंगे इन the long, ये अदृश्य फल है, ठीक। ये अधर्म का उदाहरण दिया हमने। धर्म आप पढ़िए अच्छा रिजल्ट आएगा, या ये धर्म का दृश्य फल है। पढ़िए आपको मेहनत की आदत हो जाएगी, ये अदृश्य फल है। तो भले आपका कर्म धर्म आधारित हो या अधर्म आधारित, इसके दृश्य और अदृश्य दोनों प्रभावित होंगे। अब गौर से देखिए, आपके धर्म या अधर्म आधारित कर्म के जो अदृश्य प्रभाव होते हैं, इसी को प्रारब्ध कहते हैं। आपके धार्मिक कार्य का जो पुण्य है, आपके अधार्मिक कार्य का जो पाप है, ये दोनों ही तो अदृश्य हैं, ये बाद में फलीभूत होंगे। तो इन दोनों को ही हम प्रारब्ध कहते हैं। तो प्रारब्ध क्या है? मेरे कर्म का फल। तो कर्म हो गए पुरुषार्थ, फल हो गए प्रारब्ध, ठीक। पुरुषार्थ हो गया चॉइस और प्रारब्ध हो गया सिचुएशन, जिसको लोग डेस्टिनी, किस्मत या फेट कहते हैं। ये आया कहां से? हमने ही पहले ऐसे बीज बोए थे जिसके फल हमें मिल रहे हैं। तो क्या होता है, मेरे सामने एक सिचुएशन आई, उस सिचुएशन को मैं रेस्पॉन्स कैसे कर रहा हूं, वही मेरा पुरुषार्थ। मेरे सामने प्रारब्ध आया, उस प्रारब्ध को के प्रति मेरा रेस्पॉन्स, मेरा पुरुषार्थ है, और मेरा पुरुषार्थ आगे फिर से नए प्रारब्ध बनाएगा। ठीक, तो प्रारब्ध क्या है? A situation that has come as a fruit of my past actions. तो प्रारब्ध की परिभाषा एक सिचुएशन जो मेरे पिछले विगत पुरुषार्थों का फल है। और पुरुषार्थ क्या है? My action, मेरा कार्य, my response to the प्रारब्ध, उस सिचुएशन के प्रति मेरा रेस्पॉन्स यूटिलाइजिंग फ्री will, अपनी चॉइस को एग्जर्ट करके। तो इसका मतलब अगर मैं अच्छा रेस्पॉन्स दे रहा हूं तो मैं अपने भविष्य को अच्छा बना रहा हूं। तो एक ही सिचुएशन में मैं सफर कर सकता हूं या खुश रह सकता हूं, ये मेरी चॉइस है। इसलिए man is the master of his fate. हमारा आज हमारे कल का फल है और हमारा कल हमारे आज का फल होगा। Life is a choice, always choose dharma. Our present is the fruit of past and seed of future. Fruit of past, हमारा आज हमारे कल का फल है। कल का क्या मतलब है? कल का मतलब पिछला सेकंड, पिछला पूरा जीवन, पिछला जन्म और पिछला युग, ये सब कल की परिभाषा है। इन सब का असर है मेरे ऊपर, मेरे प्रारब्ध इन सबसे मिलके बने। सो इसीलिए man is a choice maker. सही कार्य कीजिए, चूज धर्मा, राइट एक्शन। तो सही कार्य क्या है? अप्रोप्रिएट पुरुषार्थ क्या है? अप्रोप्रिएट पुरुषार्थ is to follow my swadharma whatever situation comes. और यदि फिर भी समझ में ना आए तो क्या करें? अपने अंतर्मन की सुनिए, शांत होकर अपने अंतर्मन की सुनिए। आपका अंतर्मन आपको बताएगा कि आपको उस स्थिति में क्या करना है। इसीलिए सारे ग्रंथ, सारे रिलीजियस स्क्रिप्चर्स एक सुर में धर्म को स्थापित करते हैं। Dharmo Rakshati Rakshitah, dharma will protect those who will protect dharma. यही राम ने बाली को कहा था, जब बाली ने कहा आपने पीछे से मारा, राम ने कहा आज तक जब तुम सुग्रीव के साथ गलत कर रहे थे तब तुम्हें धर्म याद नहीं आया। धर्म उन्हीं की रक्षा करता है जो धर्म की रक्षा करेंगे। यही उत्तर कर्ण के संहार के समय कृष्ण ने कर्ण को दिया था। तमिल ग्रंथ में लिखा जाता है, धर्मम थालाई काकुम, a person who destroys dharma, dharma will destroy that person. आप इस नेचर को बर्बाद कर दीजिए, नेचर आपको बर्बाद कर देगा। तिरुकुल्लूर फेमस ग्रंथ लिखते हैं, a king who rules justly will himself be protected by dharma.
महाभारत का सार है यथो धर्मा तथो जया, जहां धर्म होगी वहीं जीत होगी। रामायण का सार है, जब रावण मारीच को कहता है राम के लिए स्वर्ण मृग बन जाओ ताकि राम को भटका सके, तो मारीच कहता है रामो विग्रवान धर्म। अगर राम धर्म का रूप लें या फिर धर्म राम का रूप रूप लें तो वो जरूर राम ही बनेंगे। जब भी धर्म व्यक्ति का रूप लेके धरती पे आएगा तो राम जैसा दिखेगा। दो शब्दों में अगर आप पूरे वेद को बोल दे, चारों वेद का केवल दो शब्द, धर्मम चर, धार्मिक रूप से जीवन व्यतीत कीजिए। बाइबल कहती है अपने पड़ोसी के साथ ऐसा व्यवहार कतई न करो जो तुम्हें खुद के साथ पसंद ना हो। सामान्य धर्म। तो दोस्तों, let's have a quick recap. हमने क्या पढ़ा पूरा? हमने ये जाना कि जब अर्जुन कंफ्यूज होता है तो कृष्ण कहते हैं स्वधर्म का पालन करो, क्योंकि Lord will be with you but he will not fight for you. ये हमारा जीवन है, हमारी बैटल है, हमारे निर्णय होंगे, कॉन्सिक्वेंसेस हमारे ऊपर आएंगे। कई लोग अपने जीवन में निर्णय लेने से बचते हैं। याद रखिए, निर्णय आपको ही लेना पड़ेगा यदि आपको अपने जीवन को बदलना है। तो निर्णय कैसे लें, क्या सही है पता कैसे लगाएं? तो धार्मिक निर्णय लीजिए। तो धर्म क्या है? जिसने धारण कर रखा है इस कायनात को, जिसने अपलोड कर रखा, अपहोल्ड करा हुआ है इस पूरी कायनात को, वही धर्म है। Natural order of the universe. ये रिलीजन नहीं है। रिलीजन सब्जेक्टिव होता है, धर्म ऑब्जेक्टिव होता है। धर्म is natural order of the universe, Ishwara is the intelligent order of the universe. धर्म तीन प्रकार के हैं, सामान्य, विशेष और गुण धर्म। सामान्य धर्म जो सब पर लागू हो, मानवता ही तो धर्म है। उस धर्म को हम कतई ना भूलें। Applicable to all humans at all times at all places, जिसको आप ह्यूमन राइट्स चार्टर कह सकते हैं, प्रीएम्बल है हमारा ह्यूमैनिटी का। चार प्रश्न खुद से पूछिए अगर आपको जानना है सामान्य धर्म किसी भी स्थिति में क्या है। पहला, लॉन्गर इंटरेस्ट सर्व होना चाहिए। दूसरा, लॉन्ग टर्म में अच्छा होना चाहिए। तीसरा, स्केलेबल हो और चौथा, सस्टेनेबल हो। जब भी आप सामान्य धर्म का पालन करेंगे, क्लियर कॉन्शियसनेस होगी आपकी, कंसाइंस क्लियर होगा, गिल्ट नहीं होगा और आप पुण्य के भागी बनेंगे। दूसरा है विशेष धर्म, रोल बेस्ड, ड्यूटी बेस्ड। जब तक रोल में रहेंगे तब तक वो धर्म लागू होगा, रोल खत्म, धर्म खत्म। ये जानिए आप एक बड़ी कायनात के, एक बड़ी मशीनरी का एक हिस्सा है, भले वो मशीनरी घर हो या देश हो या परिवार हो। पता कैसे लगाएं? जानिए उस रोल में मुझसे अपेक्षित क्या है, मेरे कर्तव्य क्या है, जिसको आप एसओपी कह सकते हैं, लॉ कह सकते हैं, एक्ट कह सकते हैं। रोल कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है अलग अलग रोल के बीच में, तो इस रोल कॉन्फ्लिक्ट को सॉल्व कैसे करें?
लार्जर इंटरेस्ट किसमें सर्व हो रहा है, पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न पूछिए कि अगर फेलियर हुआ तो उसके इंप्लीकेशंस क्या होंगे, और तीसरा वो जो फेलियर है उसमें रिकवरी के चांसेस कितने हैं। इन तीनों प्रश्नों के आधार पर निर्णय लीजिए। रिजल्ट होगा peace of mind and no regrets. यही तो राज धर्म, गुरु धर्म, शिष्य धर्म, पुत्र धर्म, सारे धर्म होते हैं। तीसरा इज गुण धर्म। हर ऑब्जेक्ट का गुण धर्म, स्पेसिफिक क्वालिटी, जिसको मैं मेरा फ्लेवर, मेरा नेचर, मेरा कैरेक्टर, मेरा एटीट्यूड, मेरा एबिलिटी, मेरी एप्टीट्यूड कहता हूं। पता कैसे लगाएंगे मेरा गुण धर्म क्या है? वन, प्रश्न नंबर एक, something which I enjoy doing, मुझे सबसे ज्यादा मजा क्या करने के लिए आता है, करने में आता है किस चीज में। दूसरा, मैं नेचुरली गुड किसमें हूं। तीसरा, something that I can grasp with very ease and interest. चौथा, something for which I have inborn talent, मुझे इनबॉर्न टैलेंट है मेरे अंदर, उसके लिए। ये लिख लीजिए, आपको पता पड़ जाएगा। ये आता कहां से है? सत्व रज उत्तम गुणों के कॉम्बिनेशन से आता है। इसीलिए इन तीनों गुणों का जो कॉम्बिनेशन है वही तो मुझे बनाता है, और वही मेरा डिस्पोजिशन होता है, मेरा गुण धर्म। अपने गुण के अनुसार नौकरी और व्यवसाय करूंगा, मैं जिंदगी भर खुश रहूंगा और दूसरों को खुश रखूंगा। अगर मैं अपने गुण धर्म के विपरीत नौकरी करूंगा, दुखी रहूंगा और दुखी करूंगा लोगों को। हर माता पिता का दायित्व है बच्चे के गुणधर्म पता लगाएं, उसे वहां प्रेरित करें, सुंदर दुनिया हम बना पाएंगे। रिजल्ट क्या है? जॉय एंड हैप्पीनेस मिलती है। प्रायोरिटी क्या है? सबसे अगर इन गुणों, इन तीनों धर्मों में गतिरोध हो तो सबसे पहले सामान्य धर्म, फिर विशेष धर्म, फिर गुण धर्म, किसी भी सूरत में। इसके बाद कहीं भी आप ये बस जान लीजिए मुख्य धर्म क्या है और गौण क्या है, बस ये पता लगाइए, मुख्य धर्म को फॉलो कर लीजिए। इन तीनों धर्म में ओवरलैप हो जाए तो क्या करें? अगर सामान्य धर्म और विशेष धर्म सही है पर हमारा उसके विरुद्ध है गुण धर्म, इसी को आपात धर्म कहते हैं। आपात स्थिति में हिंसक को भी हिंसक बनना पड़ता है। गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन में जेल से अपील नहीं की कि अहिंसा करो, उनका नारा था करो या मरो, यह आपात स्थिति है, या तो अब आजादी लो या मर जाइए। इसी तरह से मेरा गुणधर्म ही मेरी हॉबी है, यदि वो विशेष धर्म और सामान्य धर्म के विरुद्ध ना हो। इसके बाद हमने ये बात की तो फिर अधर्म क्या है? जो इन तीनों में से किसी भी एक या तीनों के विरुद्ध हो, एक के भी विरुद्ध हो तो अधर्म है। फिर हमने बात की स्वधर्म क्या है? मेरा और मेरा स्व मतलब मेरा धर्म, इन तीनों का कॉम्बिनेशन। तो मेरा स्वधर्म का मतलब हो गया मेरा सामान्य, विशेष और गुणधर्म तीनों। तो आप देख पा रहे हैं सामान्य तो सबका एक जैसा होता है, विशेष भी एक रोल के लोगों का एक जैसा होगा, पर गुणधर्म तो सबके अलग अलग होते हैं। सब अलग अलग काम करने के लिए इस धरती पे बने। We are we are so uniquely different.
तो इसीलिए सबका स्वधर्म अलग है, अपने स्वधर्म को पहचानिए। जब आप उसको जिएंगे तो आप बॉडी माइंड सोल से काम कर पाएंगे और आप इतिहास गढ़ के जाएंगे। लोग आपको याद रखेंगे, क्योंकि आप जीवन में एक दिन भी आपको काम नहीं करना पड़ेगा, आप इतने प्रसन्न रहेंगे। और आगे Geeta में भगवान कहेंगे, इस पे काफी डिटेल में चर्चा होगी। परधर्म क्या है? जो दूसरों का स्वधर्म है वो मेरा परधर्म है। जैसे गोलकीपर और फुटबॉल के फॉरवर्ड। पुरुषार्थ क्या है? जो एक्शन मैं कर रहा हूं। प्रारब्ध क्या है? इस एक्शन के अदृश्य प्रभाव जो सिचुएशन के रूप में मेरे सामने आएंगे। प्रारब्ध सिचुएशन है और एक्शन है मेरा पुरुषार्थ। तो पुरुषार्थ तो मेरे हाथ में है और प्रारब्ध जो सिचुएशंस मेरे सामने आई है वो भी तो मेरे पूर्व कर्म ही थे। इसीलिए मनुष्य अपने कर्मों का स्वयं रचयिता है। इसीलिए क्या करें? धर्म का पालन करें। धर्म क्या है? स्वधर्म है। स्वधर्म क्या है? इन तीनों धर्मों को जोड़ के जो अंदर से उत्तर मिले, और ना समझ में आए तो अपने अंतर्मन का सुनिए। और वेदों का आधार भी यही है, धर्मम चर। आज के लिए इतना ही। Thank you very much.